चैनल में आज की क्लास में लेकर आए हैं आप सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हिंदी में। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आप सभी के लिए क्लास लाई जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया, हिंदी साहित्य में टॉप तीन हजार प्रश्न की पीडीएफ मात्र सौ रुपये में आप परचेस कर सकते हैं। Nine three double nine double five three nine double six पर आपके लिए संपर्क करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपने यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, गालियों बड़ापा निबंधों के रचनाकार कौन माने जाते हैं। पचास में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। पचास में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा। ये निबंध बहुत ही प्रसिद्ध महत्वपूर्ण निबंध माने जाते हैं, गाली और बड़ापा। बताइएगा, चयन करिएगा, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर एक सही आंसर है पांडे बेचन शर्मा उग्र। आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। ये वाला विकल्प है आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है पांडे बेचन शर्मा उग्र यहाँ पर सही आंसर है। दसवीं से चौदहवीं शताब्दी का काल जिसे हिंदी का आदिकाल कहा जाता है, भाषा की दृष्टि से अपभ्रंश का ही बढ़ाव है। इसी अपभ्रंश के बढ़ाव को कुछ लोग उत्तरकालीन अपभ्रंश कहते हैं और कुछ लोग <coughs> पुरानी हिंदी। कथन के रचयिता कौन माने जाते हैं? इक्यावन में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। इक्यावन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? प्रमोद जी, एम एस वर्मा जी, ललिता जी, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन में ये कथन किनका माना जाता है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, हजारी प्रसाद द्विवेदी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। हिंदी नवरत्न के रचनाकार कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर बावन में बताइएगा। हिंदी नवरत्न जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ दस में हुआ था, किन की रचना मानी जाती है? मिश्र बंधु, गणपति चंद्रगुप्त, रामकुमार वर्मा, शिवसिंह सेंगर। तो बावन में आप सभी का सही आंसर है, ये रचना मानी जाती है किन की? मिश्र बंधु। मिश्र बंधु आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। मिश्र बंधु तीन भाई थे, गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी मिश्र। इन्होंने हिंदी नवरत्न नामक एक आलोचनात्मक पुस्तक लिखी थी उन्नीस सौ दस में, जिसका प्रकाशन हुआ था। दोहाकोश के रचयिता कौन माने जाते हैं? तिरपन में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। बताइए, सरहपाद है, सबरपा है, लुईपा है, रामसय है। तिरपन में आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है किन की रचना मानी जाती है। दोहाकोश के रचयिता कौन माने जाते हैं, ये आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। तो दोहाकोश के रचनाकार सरहपा माने जाते हैं, सरहपा जी की रचना मानी जाती है। ये वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। सरहपा जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, अपभ्रंश को प्राकृत भाषा कहा है, किन्होंने कहा है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नगेंद्र, रामविलास शर्मा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो चौवन में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्या होगा सही आंसर चौवन में? अपभ्रंश को प्राकृत भाषा कहा है, किन्होंने कहा है, ये आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। तो आप सभी का सही आंसर है, ये कहा है किन्होंने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। प्राकृत भाषा कहा है अपभ्रंश को किन्होंने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने वीर गीत की सबसे पुरानी पुस्तक किसे माना है? पचपन में बीसलदेव रासो, परमाल रासो, खुमान रासो, हम्मीर रासो, इनमें से आप सभी लोग चयन करिएगा। आचार्य शुक्ल जी ने वीर गीत की सबसे पुरानी पुस्तक किसे माना है? तो सही आंसर है पचपन में वह माना किसके लिए? विकल्प नंबर एक आप सभी का सही आंसर है बीसल देव रासो को। बीसल देव रासो यहाँ पर सही आंसर है। वीर गीत की सबसे पुरानी पुस्तक बीसल देव रासो को माना है रामचंद्र शुक्ल जी ने। ये वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने रासो शब्द की व्युत्पत्ति मानी है, बताइएगा। राजसूय से, रसायन से, रासक से, रास से। क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी का दिया गया है छप्पन और छप्पन में आप सभी का सही आंसर क्या होगा बताइए, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। क्या रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर कौन सा सही आंसर है ये आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है बी वाला विकल्प रसायन से। रामचंद्र शुक्ल जी ने रासो शब्द की व्युत्पत्ति मानी है रसायन शब्द से। अलग अलग विद्वानों ने रासो शब्द की उत्पत्ति जो है अलग अलग मानी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया है संतानवा क्वेश्चन है, सुनीति कुमार चटर्जी ने उक्ति व्यक्ति प्रकरण की भाषा को कहा है। क्या कहा है ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। इन्होंने कहा है प्राचीन कोसली, नवीन कोसली, ब्रज या फिर सभी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर संतावन दिया गया है। संतावन में आप सभी के लिए यहाँ पर सही आंसर चयन करना है। तो विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर ए वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ये वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर। जिन्होंने भी विकल्प नंबर एक चयन किया प्राचीन कोसली, उनका यहाँ पर सही आंसर है।
क्वेश्चन यहाँ पर अगला क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर अंठावन दिया गया है। द्वंद्वात्मक पद्धति पर इतिहास के अध्ययन का विचार किसने किया था? कांट ने, हीगल ने, डार्विन ने, कार्ल मार्क्स ने। क्वेश्चन नंबर अंठावन में सही आंसर चयन करना है। अंठावन में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? द्वंद्वात्मक पद्धति पर इतिहास के अध्ययन का विचार किसने दिया था, ये आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है अंठावन में। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, हीगल ने। हीगल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर दो जिन्होंने भी चयन किया है हीगल, उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, साहित्य इतिहास लेखन में किस तत्व का महत्व नहीं है? वह तत्व आप सभी के लिए यहाँ पर उनसठ में बताए तत्वों का यथार्थ वर्णन, वस्तुपरक दृष्टिकोण, निष्कर्षों की प्रमाणिकता या फिर कल्पना का प्रयोग। सभी लोग बताइएगा कि साहित्य इतिहास लेखन में किस तत्व का महत्व नहीं है। तो उनसठ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे, यानी कि यहाँ पर सही आंसर डी है, यानी कि यहाँ पर कल्पना का प्रयोग। कल्पना का प्रयोग आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, डी वाला विकल्प सभी लोगों ने सही आंसर बताया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई? साठ में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। अठारह अठारह सौ ईस्वी, अठारह सौ एक, अठारह सौ पांच, अठारह सौ दस। साठ में सही आंसर चयन करिएगा। पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना वर्ष आप सभी से पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा चयन करिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। यहाँ पर क्या आ रहा है सही आंसर? विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर एक सही आंसर होगा। अठारह सौ ईस्वी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अठारह सौ ईस्वी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, पोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। इकसठ में चयन करिएगा, क्या होगा आप सभी का सही आंसर चयन करना है आप सभी के लिए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, पोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक आप सभी के लिए यहाँ पर इकसठ में बताना है। इकसठ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या है? तो मार्क्विस वेलेजली जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। मार्क्विस वेलेजली आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया, हिंदी का पहला पत्र कौन सा है इनमें से आप सभी के लिए बताना है, बताइए।
क्वेश्चन नंबर बासठ में चयन करना है, मार्तंड है, उदंत मार्तंड है, बंगदूत है, पयामी आजादी है। क्वेश्चन नंबर बासठ में आप सभी के लिए चयन करना है, कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है बताइएगा, चयन करिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। हिंदी का पहला पत्र कौन सा माना जाता है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है उदंत मार्तंड। उदंत मार्तंड आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का सही आंसर। हिंदी का पहला समाचार पत्र पूछा, पहला पत्र पूछा है उदंत मार्तंड। कुछ शब्द कुछ रेखाएं किसकी रचना है बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया है और आप सभी का सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है आप सभी का यहाँ पर तिरसठ और तिरसठ में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है, यानी कि विष्णु प्रभाकर जी जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है। कुछ शब्द कुछ रेखाएं किसकी रचना मानी जाती है? तो विष्णु प्रभाकर आप सभी का सही आंसर। हरिवंश राय बच्चन की डायरी आप सभी के लिए बताना है कौन सी मानी जाती है? पारो जी, लवली जी, रीता जी, क्या होगा सही आंसर? एक साहित्य की डायरी, मेरी जेल डायरी, प्रवास की डायरी, बागीश्वर। चौसठवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, चौसठ में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। हरिवंश राय बच्चन की डायरी आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर है, प्रवासी की डायरी। प्रवासी की डायरी आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर पैंसठ यहाँ पर क्या दिया गया है? पैंसठ में आप सभी लोग चयन करेंगे नागार्जुन, चरपटनाथ और जलंधर नाथ को सिद्धों की परंपरा से आया हुआ मानने वाले कौन है? रामचंद्र शुक्ल है, नंद दुलारे वाजपेयी हैं, किशोरी लाल गुप्त हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। बताइए क्या होगा सही आंसर? नागार्जुन, चरपटनाथ, जलंधर नाथ को सिद्धों की परंपरा से आया हुआ मानने वाले कौन है? ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर ये वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है, भाषा की दृष्टि से कीर्तिलता प्रसिद्ध है, काव्य सौंदर्य की दृष्टि से विद्यापति पदावली है, यह कथन किनका माना जाता है? क्वेश्चन नंबर छियासठ में सही आंसर बताइएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नगेंद्र, डॉक्टर बच्चन से है, या रामकुमार वर्मा। क्वेश्चन नंबर छियासठ में सही आंसर बताना है। भाषा की दृष्टि से कीर्तिलता प्रसिद्ध है, काव्य सौंदर्य की दृष्टि से पदावली, ये दोनों जो है रचना विद्यापति की मानी जाती है। यह कथन किनका माना जाता है, ये चयन करना है। तो आप सभी का सही आंसर है डॉक्टर बच्चन सिंह जी जो है उन्हीं का ये कथन माना जाता है। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डॉक्टर बच्चन सिंह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ दिया गया, मेरे चपल यौवन वाल अचल अंचल में पड़ा सो मचल कत मचल कर मत साल, उपर्युक्त काव्य पंक्तियां किन की मानी जाती है, ये चयन करना है। पुष्पराज जी, तनु जी, आनंद जी, क्वेश्चन नंबर सड़सठ में चयन करिएगा। बताइए काव्य पंक्तियां हैं त्रिधारा की, माता या साकेत या सुधरा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ यहाँ पर दिया गया है और सड़सठ में आप सभी का सही आंसर ये पंक्तियां मानी जाती हैं साकेत। मैथिली शरण गुप्त जी की जो रचना है साकेत, उसी की पंक्तियां मानी जाती हैं। विकल्प नंबर सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। साकेत आप सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म कहाँ हुआ था? क्वेश्चन नंबर अड़सठ में बताना है, जिला रायबरेली के दौलतपुर ग्राम में, ग्वालियर के भयाना गांव में, आगरा जिले के जोंगरी गांव में, या फिर यहाँ पर हरदुआगंज जिला अलीगढ़ में। क्वेश्चन नंबर अड़सठ में बताना है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म बताना है कहाँ हुआ था, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर अड़सठ में सही आंसर है। इनका जन्म हुआ था जिला रायबरेली के दौलतपुर ग्राम में, जिला रायबरेली के दौलतपुर ग्राम में ये वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया, मैथिली शरण गुप्त जी की रचनाओं का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम क्या होगा? क्वेश्चन नंबर उनहत्तर में आप सभी के लिए बताने हैं। ये चार विकल्प दिए गए हैं, रंग में भंग, पंचवटी, विष्णुप्रिया, साकेत। इनमें से आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। प्रकाशन वर्ष के अनुसार पूछा गया है। राजकुमारी जी और दिनेश जी, आप सभी का सही आंसर होगा। मैथिली शरण गुप्त जी की रचनाएं दी गई हैं और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर ए वाला विकल्प जो है वह आप सभी का सही आंसर है। सबसे पहले रंग में भंग, फिर पंचवटी, फिर साकेत, उसके बाद विष्णुप्रिया, ये वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित मौलिक पद्य रचना बताना है। सत्तर में काव्य मंजूषा है, सुमन है, कान्य कान्यकुब्ज, अबला विलाप है या फिर उपर्युक्त सभी हैं। चयन करिएगा। महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित मौलिक पद्य रचना आप सभी के लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्तर में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है।
तो सत्तर में सही आंसर उपर्युक्त सभी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर। उपर्युक्त सभी जो है रचनाएं मौलिक पद्य रचना है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी को सरस्वती पत्रिका के संपादन कार्य से कब तक जुड़े रहे थे? संपादन कार्य से कब तक जुड़े रहे थे ये बताना है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर यहाँ पर दिया गया है। इकहत्तर में सही आंसर चयन करिएगा। वीडियो को लाइक अवश्य कर लें सभी लोग जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक करते जाइएगा। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी सरस्वती पत्रिका के संपादन कार्य से कब तक जुड़े रहे थे? तो 1903 से 1920 आप सभी का यहाँ पर ए वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। 1903 से 1920 ईस्वी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया है? अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सा यात्रा वृत्तांत राहुल सांकृत्यायन का नहीं है? बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है, कौन सा यात्रा वृत्तांत राहुल सांकृत्यायन का नहीं है? मेरी तिब्बत यात्रा, विलायत यात्रा, यात्रा की पन्नी, चीन में कम्यून। बहत्तरवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और बहत्तर में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? चयन करिएगा, कौन सा यात्रा वृत्तांत राहुल सांकृत्यायन का नहीं है, नहीं पूछा है तो विलायत यात्रा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर। इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं कमेंट में बताइएगा। क्वेश्चन आपका यहाँ पर अगला क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, देखिएगा, शिवदान सिंह चौहान द्वारा लिखित मौत के खिलाफ जिंदगी की लड़ाई रिपोर्ताज किस पत्रिका में छपा था? बताइएगा। रूपाव में, हंस में, विशाल भारत में, जागरण में, इनमें से चयन करिएगा। चयन करना है आप सभी के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। विलायत यात्रा के लेखक प्रताप नारायण मिश्र माने जाते हैं। बहुत बढ़िया आनंद जी, छवि शंकर जी। शिवदान सिंह चौहान द्वारा लिखित मौत के खिलाफ जिंदगी की लड़ाई रिपोर्ताज किस पत्रिका में छपा? तो आप सभी का सही आंसर हंस में। हंस आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। हंस आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, मैं इनसे मिला भेंट वार्ता के लेखक कौन माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर 74 में आप सभी के लिए बताने पद्म सिंह शर्मा कमलेश हैं, देवेंद्र सत्यार्थी हैं, या फिर बेनी माधव शर्मा हैं, अज्ञेय हैं। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर में सही आंसर चयन करना है, बताइएगा, चयन करिएगा क्या होगा सही आंसर।
क्या है सही आंसर? विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर ये वाला विकल्प आपका सही आंसर है। मैं इनसे मिला भेंट वार्ता के लेखक कौन है? पद्मसिंह शर्मा कमलेश। विकल्प नंबर ये वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। पद्मसिंह शर्मा कमलेश आपका सही आंसर है। मरी खाल की हाय के लेखक कौन माने जाते हैं? पचहत्तर में चयन करना है। मरी खाल की हाय डॉक्टर नगेंद्र, चतुरसेन शास्त्री, निराला या फिर अज्ञेय, इनमें से आप सभी लोग बताएंगे मरी खाल की हाय के लेखक कौन माने जाते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा ये चयन करना है। तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है पचहत्तर में विकल्प आपका कौन सा सही आंसर है? पचहत्तर में आप सभी का सही आंसर है चतुरसेन शास्त्री। बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। चतुरसेन शास्त्री आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। यथार्थवादी एकांकी के जनक कौन माने जाते हैं ये आप सभी लोग चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है। यथार्थवादी बताना है क्या है आप सभी का सही आंसर। यथार्थवादी एकांकी के जनक कौन माने जाते हैं चयन करिएगा। क्वेश्चन छिहत्तर है, भुवनेश्वर है, उदय शंकर भट्ट है, उपेंद्रनाथ अश्क है, रामकुमार वर्मा है। सभी लोग चयन करिएगा। जल्दी से एक बार लाइक भी कर लीजिएगा जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। छिहत्तर में सही आंसर चयन करना है। कौन सा विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है? यथार्थवादी एकांकी के जनक कौन माने जाते हैं? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है रामकुमार वर्मा। कौन माने जाते हैं? रामकुमार वर्मा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन चयन करना है। कौन सा कथन आप सभी का असत्य है चयन करिएगा। सुजान चरित की रचना सूदन ने की है, या फिर हम्मीरट की रचना ग्वाल कवि ने की है, या फिर पिंगल प्रकाश पद्माकर का ग्रंथ है, कवि कुल कंठाभरण की रचना दूल्हे कवि ने की है। निम्नलिखित कथनों में असत्य कथन कौन सा है? सतहत्तर में आप सभी के लिए चयन करना है। तो पिंगल प्रकाश पद्माकर का ग्रंथ है, ये आप सभी का यहाँ पर असत्य कथन पूछा गया है। विकल्प नंबर सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आलम केली के रचयिता कवि कौन माने जाते हैं बताइए। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्या होगा आप सभी का सही आंसर?
क्वेश्चन नंबर अठहत्तर यहाँ पर दिया गया है और आलम केली के रचयिता आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। आलम केली के रचनाकार कौन माने जाते हैं? तो ये आलम जी की रचना मानी जाती है। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार कवि ग्वाल की रचना कौन सी कौन सी रचना प्रबंधात्मक काव्य नहीं है? उन्यासी में बताना है। उन्यासी में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? उन्यासी का सही आंसर चयन करना है। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार कवि ग्वाल की कौन सी रचना प्रबंधात्मक काव्य नहीं है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर बी, कवि हृदय विनोद। कवि हृदय विनोद आप सभी का यहाँ पर विकल्प नंबर दो जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। कवि हृदय विनोद आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? यहाँ पर डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार पूछा गया है कि ग्वाल कवि की कौन सी रचना प्रबंधात्मक काव्य नहीं है, तो कवि हृदय विनोद आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर दिया गया है अस्सीवा क्वेश्चन, हरिऔध उपाध्याय का जन्म कहाँ हुआ था? क्वेश्चन बताना है, अस्सी का सही आंसर चयन करना है। इनका जन्म आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, क्या होगा सही आंसर? निजामाबाद जिला आजमगढ़, जबलपुर, कहला ग्राम में, कोहरीपुर ग्राम में। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अस्सी दिया गया है, अस्सी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। इनका जन्म कहाँ हुआ था? अस्सी में आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर एक, निजामाबाद जिला आजमगढ़ में। ये वाला विकल्प है आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका सही आंसर। इनमें से किस लेखक ने नाटकों में अभिनय करने के लिए अपने पिताजी से मूछ लेने की आज्ञा मांगी थी? इक्यासी में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। इक्यासी में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? चयन करिएगा, क्या है आप सभी का सही आंसर? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है, क्या आ रहा है सही आंसर? प्रताप नारायण मिश्र यहाँ पर सही आंसर होंगे। विकल्प आप सभी का यहाँ पर ये वाला जो है भाई आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है प्रताप नारायण मिश्र, जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया, अभ्र उपनाम से संबंधित कौन है? प्रेमघन है, अंबिका दत्त व्यास, दुर्गा प्रसाद व्यास, सॉरी दुर्गा दत्त व्यास या फिर प्रताप नारायण मिश्र।
चयन करिएगा। यहाँ पर अव्यय उपनाम से संबंधित कौन है ये बताना है, बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि प्रेमघन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। प्रेमघन आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। ये वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, प्रेमघन की रचना मानी जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, नूतन ब्रह्मचारी नामक उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं? तिरासी में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। तिरासी में आपका क्या होगा सही आंसर, चयन करिएगा। तिरासी में चयन करना है आप सभी के लिए कि नूतन ब्रह्मचारी नामक उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं, किनका उपन्यास है? तो तिरासी में आप सभी का सही आंसर है ये विकल्प नंबर सी सही आंसर है, यानी कि बालकृष्ण भट्ट जी जो हैं उन्हीं का उपन्यास माना जाता है। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर चौरासी दिया गया। मिस्र में भारतीय सेना की विजय पर लिखी गई कविता कौन सी मानी जाती है बताइएगा। तृप्यांताम है या फिर विजयनी विजय वैजयंती है, कुरुक्षेत्र, हंसा रूढ़ा सरस्वती, इनमें से चयन करिएगा। मिस्र में भारतीय सेना की विजय पर लिखी गई कविता कौन सी मानी जाती है, ये आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। क्वेश्चन नंबर चौरासी यहाँ पर दिया गया है। चौरासी में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आप सभी का बी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि विजयनी विजय वैजयंती आप सभी का यहाँ पर बी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विजयनी विजय वैजयंती आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी का पहला उपन्यास इनमें से किसे माना है? नूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सौ जान, परीक्षा गुरु या फिर चंद्रकांता को? बताइएगा, चयन करिएगा। क्वेश्चन नंबर पचासी वा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। पचासी में आप सभी के लिए चयन करना है, चयन करिएगा। अच्छा, रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी का पहला उपन्यास इनमें से किसे माना है? तो आप सभी का सही आंसर है विकल्प नंबर आप सभी का सी सही आंसर है। परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास जी का ये उपन्यास माना जाता है परीक्षा गुरु, जिसका प्रकाशन आप कमेंट में बताइएगा। इसका प्रकाशन क्या माना जाता है? परीक्षा गुरु का लाला श्रीनिवास दास जी का ये उपन्यास है। विजयनी विजय वैजयंती कविता की रचयिता कौन माने जाते हैं? छियासी में चयन करिएगा। प्रेमघन है, प्रताप नारायण मिश्र हैं, भारतेंदु जी हैं, ठाकुर जगमोहन सिंह हैं। इनमें से चयन करना है आप सभी के लिए कौन सा विकल्प सही आंसर होगा। विजयनी विजय वैजयंती कविता के रचयिता आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। छियासीवा क्वेश्चन है, तो आप सभी का सही आंसर है भारतेंदु जी। भारतेंदु जी जो है उन्हीं की रचना मानी जाती है, कविता मानी जाती है। सी वाला विकल्प आप सभी का सही आंसर होगा। परीक्षा गुरु का प्रकाशन अठारह माना जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर सतासी, मैथिली शरण गुप्त जी का जयद्रथ वध है, खंड काव्य है, ब्रजभाषा में है, राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत है, महाकाव्य है। सतासी में आप सभी के लिए बताना है, बताइए, चयन करना है आप सभी के लिए। दीपक जी और आरती जी, क्या होगा सही आंसर? पुष्पराज जी क्वेश्चन नंबर सतासी में मैथिली शरण गुप्त जी का जो जयद्रथ वध है, जयद्रथ वध आप सभी के लिए बताना है क्या है, तो आप सभी का सही आंसर ये खंड काव्य है। क्या है? खंड काव्य। आप सभी का यहाँ पर ये वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर अठासी, यहाँ पर क्या दिया गया है, अठासीवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, कौन सी रचना रसिक गोविंद की है? वह रचना आप सभी के लिए बताना, युगल रस माधुरी है, कलयुग रासो है, रसिक गोविंदा नंदगन है या फिर काव्य विलास है। सॉरी, नहीं पूछा है कौन सी रचना रसिक गोविंद की नहीं है, नहीं बताना है। क्वेश्चन नंबर अठासी यहाँ पर दिया गया है और अठासी में यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? उमेश जी, कौन सी रचना रसिक गोविंद की नहीं है? नहीं आप सभी के लिए यहाँ पर अठासी में चयन करना है, तो डी वाला विकल्प आप सभी का काव्य विलास आप सभी का सही आंसर होगा। काव्य विलास आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। डी वाला विकल्प जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी आप सभी का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मतीराम और पद्माकर के समकक्ष इनमें से किस कवि को माना है? क्वेश्चन नंबर नवासी में यहाँ पर चयन करना है, बताइएगा। बैनी प्रवीण, आलम, भूषण, बोधा, इनमें से आप सभी के लिए नवासी में चयन करना है, कौन सा विकल्प आपका सही आंसर होगा? चयन करिएगा। क्वेश्चन यहाँ पर महत्वपूर्ण दिया है और नवासी में सही आंसर है बैनी प्रवीण आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर बैनी प्रवीण। आचार्य शुक्ल ने मतिराम और पद्माकर के समकक्ष इनमें से किस कवि को माना है? तो बैनी प्रवीण आप सभी का सही आंसर है। आचार्य शुक्ल ने मम्मट के काव्य प्रकाश का छायानुवाद इनमें से कौन सा ग्रंथ माना है? नब्बे में चयन करना है। काव्य विवेक को माना है, काव्य निर्णय, काव्य का विवेक, काव्य निर्णय, रस रहस्य या जगत विनोद को बताइएगा। तो इनमें से आप सभी के लिए नब्बे में चयन करना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मम्मट के काव्य प्रकाश का छायानुवाद इनमें से कौन सा ग्रंथ माना है? तो रस रहस्य आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। रस रहस्य आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ध्रुव दास कृत रचना आप सभी के लिए यहाँ पर इक्यानवे में बताना है कौन सी रचना? ध्रुवदास, नित्य विलास लीला, जुगल ध्यान लीला, मान लीला, दान लीला, ब्रज लीला या उपयुक्त सभी।
चयन करिएगा कौन सी रचना ध्रुवदास जी की है, ये बताना है आप सभी के लिए। क्वेश्चन नंबर 91 यहाँ पर दिया गया है, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा उपर्युक्त सभी। डी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। उपर्युक्त सभी रचनाएं ध्रुवदास जी की मानी जाती है। कौन सी रचना जायसी की नहीं है? नहीं बताना है, अखरावट, करनामा, चित्रलेखा या फिर छिताई वार्ता। बानवे में चयन करिएगा। बानवे में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? कौन सी रचना जायसी की नहीं है? नहीं बताना है तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कौन सी रचना जायसी की नहीं है, तो डी वाला विकल्प। छिताई वार्ता के लेखक कौन माने जाते? बताइए। छिताई वार्ता रचना जो है इनकी नहीं मानी जाती है जायसी की, तो किन की रचना मानी जाती है? क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है तिरानवे, ज्ञानदीप के रचनाकार कौन है? तिरानवे में चयन करिएगा, ज्ञानदीप किन की रचना मानी जाती है बताइए। चयन करना है आप सभी के लिए। क्वेश्चन तिरानवे यहाँ पर दिया गया है। छिताई वार्ता के रचनाकार आप सभी के लिए चयन करना है, तो किन की रचना मानी जाती है और ज्ञानदीप की रचनाकार बताना है, तो ज्ञानदीप रचना जो है शेख नबी की मानी जाती है। विकल्प नंबर सी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का सही आंसर है। ज्ञानदीप के रचनाकार कौन माने जाते हैं? आप सभी का सही आंसर है शेख नबी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है? क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है चौरानवेवा क्वेश्चन है, कवित्त रत्नाकर में कितने तरंग हैं? पांच सात चार, पांच सात नौ छह। चौरानवे में आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है, बताइए। कवित्त रत्नाकर के रत्नाकर में कितने तरंग हैं? तरंग पूछा गया है। चौरानवेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है राजकुमारी जी, नम्रता जी, पांच तरंग हैं। कवित्त रत्नाकर में कितनी तरंग है? पांच तरंग हैं। विकल्प नंबर एक आप सभी का सही आंसर है। वो मन गिरधर छवि पे अटक क्यों किसकी पंक्ति है? क्वेश्चन नंबर पंचानवे का सही आंसर चयन करिएगा। गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास, चित स्वामी, कृष्णदास। पंचानवे में बताएंगे वो मन गिरधर छवि पर अटक क्यों, ये आप सभी के लिए बताने किसकी पंक्ति है। पंचानवे में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर ये पंक्ति मानी जाती है कृष्णदास जी की। कृष्णदास आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर आप सभी का यहाँ पर डी वाला विकल्प जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। कृष्णदास आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर आप सभी का यहाँ पर दिया गया है वृंदावन लाल वर्मा द्वारा रचित उपन्यास आप सभी के लिए बताना है। छियानवेवा क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। छियानवे में आप सभी का सही आंसर क्या होगा?
बताइए। वृंदावन लाल वर्मा कृत उपन्यास आप सभी के लिए यहाँ पर चयन करना है। आज का आपका ये चैलेंज प्रश्न होगा जिसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा कौन से उपन्यास वृंदावन लाल वर्मा जी के हैं, आंसर कमेंट में लिखना है। आज के वीडियो में बस इतना ही, और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आप सभी के लिए क्लास लाई जाती है। hindi sahitya में तीन हजार प्रश्नों की पीडीएफ मात्र सौ रुपये में आप सभी के लिए मिल जाएगी। जिनके लिए परचेस करना है nine three double nine double five three nine double six पर आप संपर्क करिएगा, नंबर स्क्रीन पर चल रहा है। ये पीडीएफ आप सभी के लिए तीन हजार प्रश्नों की पीडीएफ मिल जाएगी। और लाइक जिन्होंने अभी तक नहीं किया, बहुत सारे लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। मेधा जी, सावित्री जी, सुरेंद्र जी, अर्चना जी, पराया पंछी, आनंद जी, सतीश जी, रमेश जी, एम एस वर्मा जी, प्रिया जी, उमेश जी, लवली ठाकुर जी, रीता जी, निशा जी, पुष्पराज जी, लव जी और सुरेंद्र जी, सावित्री जी, कंचन जी, संजू जी, पराया पंछी, कंपटीशन लर्निंग विद आद्या जी, वंदना जी, प्रमोद जी और सुषमा जी, संध्या जी, सावित्री जी, छवि शंकर जी, पुष्पराज जी, रमेश जी, लवली ठाकुर जी, निशा जी, दीपक जी, आरती जी, नम्रता जी, राहुल जी, प्रीति जी, सुषमा रानी जी, मुखनत जी, नमित जी, अर्चना जी, शीला जी और राजकुमारी जी, कंचन जी, आनंद जी, सावित्री जी, आराध्या जी और अंश जी, मेधा जी, दिनेश जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अंशु जी, दीपक जी, तनु जी, मेधा जी, शांति वर्मा जी और संध्या कुमारी जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं शाम को चार बजे वाली क्लास में महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर के साथ। रमेश जी, अमित जी, जय हिंद।